Good morning everyone, welcome to PW OnlyIAS। दोस्तों बात करें अगर हम द हिंदू के फ्रंट पेज की, तो यहाँ पर हमें काफ़ी कंसर्निंग खबर देखने को मिल रही है कि दिल्ली एयरपोर्ट की छत गिरने की वजह से, बेसिकली जो टर्मिनल वन है वहाँ पर छत का कुछ हिस्सा गिरने की वजह से एक पर्सन की यहाँ पे हमें डेथ देखने को मिल रही है। अब देखिए ये वाली चीज़ काफ़ी कंसर्निंग है क्योंकि एक तो पहले उस पर्सन की कोई गलती ही नहीं है जिस पर्सन की हमें डेथ देखने को मिली, plus at the same time अगर कुछ बारिश की वजह से अगर हमें ये इश्यूज हमारे एयरपोर्ट्स पे देखने को मिल रहे हैं, ये दिखाता है कि हमारे जो मेन स्ट्रक्चर्स हैं वहां पर हो सकता है कुछ ना कुछ यहाँ पे डेफिशिएंसीज हो सकती हैं। एंड अब जाकर हमारे जो मिनिस्टर ऑफ सिविल एविएशन है उन्होंने बोला है कि जितने भी एयरपोर्ट्स हैं सबकी इंस्पेक्शन होनी चाहिए कि क्या बिल्डिंग्स ठीक हैं, प्रॉपर कंडीशन में हैं या नहीं है। शायद यहाँ पर अगर हमने ना एक स्टेप ऐसा लिया होता कि ये सब चीज़ें होने से पहले अगर हमने ये सारी इंस्पेक्शंस बोली होती तो शायद एक पर्सन की जान यहाँ पे बचाई जा सकती थी। पर देखो इंडिया में जैसा होता ही है, हर मुद्दे पे पॉलिटिक्स हो जाती है, तो यहाँ पर भी सेम चीज़ पॉलिटिक्स हो रही है। विपक्ष कह रहा है कि सरकार की गलती है कि सरकार ने ये सब चीज़ें नहीं करी, और सरकार कह रही है कि भाई ये तो जो हिस्सा था ये तो पुरानी सरकारों के टाइम के ऊपर बना था तो उनकी गलती है। तो देखो ये सब चीज़ें चलती रहेंगी, बट इंपॉर्टेंट ये है कि जो भी पर्सन इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं कि प्रॉपर इंस्पेक्शन टाइम के ऊपर नहीं हो रही या you know proper जो भी एडमिनिस्ट्रेशन है, जो भी नेग्लिजेंस यहाँ पे हुई है, उनके ऊपर प्रॉपर एक्शंस यहाँ पे लेने चाहिए। दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की डिस्कशन। डेट है आज की 29 जून 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज डिस्कशन के अंदर। पहला जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है इंडियन गवर्नमेंट बॉन्ड के इंक्लूजन के बारे में। अब इसका क्या अर्थ है सर, मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं। क्या आप इंडेक्स समझते हो? हाँ, इंडेक्स समझते होंगे। जैसे मैं आपको एग्जांपल समझाता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल अगर बात करता हूँ बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज या national stock exchange, Bombay BSE और एनएसई की। अब यहाँ तो बहुत सारी कंपनीज होती हैं, बिल्कुल ठीक बात है, पर हमें एक आइडिया लेना होता है तो हम पता क्या करते हैं, हम इनके इंडेक्स को समझने की कोशिश करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल सेंसेक्स या निफ्टी, इनके माध्यम से ना हमें एक आइडिया लग जाता है। जैसे सेंसेक्स में टोटल 30 कंपनीज होती हैं, निफ्टी में 50। इसके बेसिस के ऊपर ना हमें एक आइडिया लग जाता है कि ओवरऑल मार्केट का सिनेरियो क्या है। पर आप जानते हो यार, जो सेंसेक्स में 30 कंपनी है, जो निफ्टी में 50 कंपनी है, ये अपने आप में बहुत बड़ी बड़ी कंपनी है, है कि नहीं? जैसे रिलायंस की बात कर लो, एचडीएफसी की बात कर लो, आईसीआईसीआई की बात कर लो, and all those things. And जैसे ही कोई कंपनी सेंसेक्स में इंक्लूड होती है या फिर निफ्टी में इंक्लूड होती है, ये ना इन्वेस्टर्स के अंदर एक कॉन्फिडेंस लेके आती है। आप पूछें कैसा कॉन्फिडेंस? अरे इतने बड़ी कंपनी यहाँ पे हो रही है तो इसका मतलब कि कंपनी अच्छी होगी, तो ऑटोमेटिकली उस कंपनी के अंदर भी ना लोग ज्यादा पैसा पंप इन करना स्टार्ट कर देते हैं। चलो ठीक है, अब इसी तरह से पता क्या होता है, इसी तरह से होते हैं सरकारी बॉन्ड्स, गवर्नमेंट बॉन्ड्स की बात कर लो।
गवर्नमेंट बॉन्ड तो आप जानते होंगे, अब सरकार को पैसा चाहिए तो सरकार क्या करती है, उसके लिए बॉन्ड जारी करती है एंड सरकार अलग अलग जगह वो पैसे को यूज करती है एंड अकॉर्डिंगली समय के बाद आपको पैसा वो रिटर्न कर देती है जब भी उसकी मैच्योरिटी होती है। ऐसे ही तो होता है ना गवर्नमेंट बॉन्ड्स, बिल्कुल। अब यहाँ पर पता क्या हुआ है, इंडियन गवर्नमेंट बॉन्ड्स को ना यहाँ पे जो जेपी मॉर्गन का इमर्जिंग मार्केट बॉन्ड इंडेक्स है इसके अंदर यहाँ पे इंक्लूड कर दिया गया है। अब इसको सेम चीज रिलेट करो जैसे मैंने आपको सेंसेक्स और निफ्टी के अंदर बताया था। अगर कोई कंपनी सेंसेक्स निफ्टी में यहाँ पे इंक्लूड हो रही है तो कहीं ना कहीं कंपनी अच्छी है, कहीं ना कहीं लोग और ज्यादा पैसा इन्वेस्ट करेंगे उसके अंदर, है कि नहीं। इसी तरह से जो जेपी मॉर्गन बहुत बड़ी यहाँ पे हमें एक कंपनी देखने को मिलती है, उसका एक emerging bond, emerging market bond index है, उसके अंदर यहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट बॉन्ड्स को इंक्लूड करना ये कहीं ना कहीं ये दर्शाता है कि इंडिया का मतलब इंडिया के गवर्नमेंट बॉन्ड्स की बहुत ज़्यादा वैल्यू है। Plus at the same time इसके रिगार्डिंग जो इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस होगा वो धीरे धीरे और बढ़ेगा। तो ऐसा बताया जा रहा है कि आने वाले सालों के अंदर ना इंडिया में और इन्वेस्टमेंट आएगा एंड इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस इंडिया के ऊपर और भी ज़्यादा बढ़ेगा। अब एक्चुअल में आप नोटिस करते हो कि यहाँ पर भी ना सेंसेक्स निफ्टी के अंदर भी हर पर्टिकुलर कंपनी की कुछ वेटेज होती है। जैसे H D F C bank की काफ़ी अच्छी खासी वेटेज है, आपके रिलायंस की ठीक ठाक वेटेज है, आईसीआईसीआई बैंक की अच्छी खासी वेटेज है, है ना। सारी कंपनीज का सेम वेटेज नहीं होता। तो इंडिया के केस में भी ना यहाँ पर अभी तक जो वेटेज होगा लगभग पाँच से छह परसेंट बताया जा रहा है, बट आने वाले टाइम के अंदर हो सकता है कि जो हमारा मैक्सिमम हम जो पहुंच सकते हैं वो दस परसेंट तक की वेटेज भी हमें यहाँ पे मिल सकती है। इससे ग्लोबल इन्वेस्टर्स और ज़्यादा पैसे इंडिया में लेकर आएंगे एंड कहीं ना कहीं बाकी और चीज़ें इंडिया के लिए बेहतरी हो सकती है। एंड इवन ऐसा बताया जा रहा है कि ये जो इंक्लूजन किया गया है this is for a period of ten months, यानी कि आपके इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस तक यहाँ पर इसको हम इसमें रहेंगे इमर्जिंग मार्केट बॉन्ड के अंदर। एंड इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर द एस्टिमेट is कि हो सकता है कि काफी बिलियंस ऑफ डॉलर्स भारत के अंदर यहाँ पे आ सकते हैं। अब एक चीज जो आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है वो ये है कि यहाँ पर सारे तरह के बॉन्ड्स यहाँ पे इंक्लूड नहीं करेंगे। यहाँ पर वही बॉन्ड्स को यहाँ पे है इंडेक्स एलिजिबल जो आपके होंगे F A R. F A R क्या होता है? फुली एक्सेसिबल रूट। दो हज़ार बीस में पता क्या हुआ था, आरबीआई ने सरकार के कंसल्टेशन के साथ यहाँ पर एक सेपरेट चैनल यहाँ पे बनाया था जिसका नाम है एफ ए आर। इसका अर्थ पता क्या है, जो भी आपके नॉन रेजिडेंट्स है ना वो भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो यानी कि बस वही वाले आपके गवर्नमेंट बॉन्ड्स यहाँ पे इंक्लूड किए जाएंगे जहां पर नॉन रेजिडेंट भी जिनमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। Plus at the same time उनकी जो मैच्योरिटी होनी चाहिए वो कम से कम अभी ढाई साल से ज्यादा होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कोई बॉन्ड है जिसका लेट से मैच्योरिटी पीरियड दो हज़ार पच्चीस में है वो इंक्लूड यहाँ पे नहीं होगा। जिनकी कम से कम ढाई साल से ज्यादा की मैच्योरिटी बची हुई होनी चाहिए। Plus at the same time जो नोशनल आउटस्टैंडिंग है वो वन बिलियन डॉलर से ज्यादा होनी चाहिए, बस उन्हीं को ही यहाँ पे इंक्लूड किया जा सकता है। तो ये अपने आप में बहुत अच्छी बात है। और ये पिछले साल ऑलरेडी न्यूज आ गई थी, पिछले साल ही बोल दिया गया था कि जून में इंक्लूड हो जाएगा, तो यहाँ पे जून में अकॉर्डिंगली इन्होंने इंक्लूड कर लिया गया है। ऐसा बताया जा रहा है कि हर महीने ना दो से ढाई बिलियन डॉलर हो सकता है कि भारत में यहाँ पे निवेश हो। तो ओवरऑल टेन मंथ्स के अंदर लगभग पच्चीस बिलियन डॉलर के आसपास की हम इन्वेस्टमेंट यहाँ पे देख सकते हैं, राइट। एंड आपके दिमाग में एक चीज आएगा, सर अगर डॉलर्स आ भी रहे हैं तो इसका कुछ फायदा भी है हमें? The answer is yes. अगर डॉलर्स आते हैं तो कहीं ना कहीं हमारा चाहे वो डेफिसिट्स हो, चाहे करंट अकाउंट डेफिसिट हो, और बाकी जो और डेफिसिट्स होते हैं ना, उनको यहाँ पे मैनेज करने के अंदर हमारी मदद हो सकती है एंड ओवरऑल लिक्विडिटी वगैरह में भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। तो ये कुछ फायदे हैं जो हमें यहाँ पे पता होने चाहिए। बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ। दोस्तों, हमारा प्रतिज्ञा दिवस यूपीएससी का सबसे बड़ा इवेंट, उसकी ऑफरिंग्स के लिए अब आपके पास केवल दो ही दिन बचे हैं। तो जैसे अगर मैं बात करूं संकल्प प्रहार टाइटन बैचेस की, तो आप डेफिनेटली इन फाउंडेशन बैचेस के अंदर एनरोल कर सकते हैं। Plus at the same time अगर आप दो हज़ार सत्ताईस के लिए तैयारी कर रहे हैं तो हमारा जो प्रारंभ बैच है वो आपको फेज्ड मैनर के अंदर अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बनाने के अंदर बहुत ज़्यादा मदद करेगा। Plus at the same time Prarambh दो हज़ार सत्ताईस प्लस बीए डिग्री प्रोग्राम के भी आप अवेल कर सकते हो। इसके साथ ही साथ हमारे डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस भी आते हैं, history, anthropology, PSIR, sociology, mathematics, geography, pub ed and ये इंग्लिश एंड हिंदी के अंदर अवेलेबल हैं, तो आप इनको भी आप डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हो। Plus at the same time Hindi में आपको हिंदी लिटरेचर ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। लास्टली अगर मैं बात करूं, हमारे जो ऑफलाइन बैचेस हैं, हमारे जो सीटीआर मॉडल के बेस्ड होते हैं, उनके अंदर भी आपको थर्टी परसेंट तक का ऑफ आपको देखने को मिल रहा है, तो इनको भी आप डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हो। एंड आपका जो IDMP प्रोग्राम है ये भी आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगा अपनी प्रिपरेशन को एंड आपकी प्लानिंग को बेहतर करने के अंदर। तो दोस्तों इन सभी के लिंक्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दिए हैं, वहां पर जाके आप इन कोर्सेज के अंदर एनरोल कर सकते हैं। दोस्तों हमारा जो अगला टॉपिक है वो है South African initiative radioactive rhino horns to deter poaching. देखो राइनोस के बारे में आप सब लोग जानते होंगे, बिल्कुल ठीक बात है। अब ये जो इनके हॉर्न्स होते हैं ना, उसके वजह से राइनो की पोचिंग करी जाती है। क्यों? क्योंकि देखो ऐसा माना जाता है कि राइनो के जो हॉर्न्स हैं उनसे कहीं ना कहीं कुछ ट्रेडिशनल मेडिसिन बनाई जाती हैं, तो इस वजह से इनकी पोचिंग हो जाती है। Plus at the same time black market के अंदर यहाँ पे इनको बेचा जाता है, मतलब you know, काफी बहुत हैवी प्राइस के ऊपर इनके जो हॉर्न्स होते हैं उनको यहाँ पे उनकी डिमांड बहुत हैवी लेवल के ऊपर रहती है। अब ऐसे में करें क्या, क्या तरीके से हो सकता है कि राइनोस की हम ये पोचिंग को रोक पाएं? एक तो देखो तरीका होता है डी हॉर्निंग का। डी हॉर्निंग में पता क्या होता है, इनके हॉर्न्स जो होते हैं, राइनोस के जो हॉर्न्स होते हैं, उनको या तो काट दिया जाता है, मतलब बेसिकली उनकी बॉडी से हटा दिया जाता है, या फिर उनकी ग्रोथ रोक दी जाती है, ठीक है, ताकि उनकी पोचिंग ना हो सके। बेसिकली पॉइंट ये रहता है। पर अपने आप में ये बहुत ही एक्सपेंसिव मेथड है and plus at the same time ना लगभग साल से डेढ़ साल के बाद बाद ये वापस से डी हॉर्निंग करनी पड़ती है। तो ये तरीका तो अपने आप में बहुत ही महंगा और टाइम कंज्यूमिंग है। इसी का जो एक सोल्यूशन निकाला जा रहा है स्पेशली काफी सारे साउथ अफ्रीकन साइंटिस्ट के द्वारा, वो ये है जिसका नाम दिया गया है राइजोटोप प्रोजेक्ट। अब इसमें पता क्या होगा, इनके जो हॉर्न्स हैं उन हॉर्न्स को हम थोड़ा सा रेडियो एक्टिव बना देंगे। अब रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स के साथ आपने राइनो हॉर्न्स को यहाँ पे इंजेक्ट कर दिया, उससे बेसिस पता क्या हो गया, उसके बेसिस के ऊपर हम यहाँ पे राइनोस की जो पोचिंग है उनको यहाँ पे रोक पाएंगे। तो आपके दिमाग में आएगा सर पर ये भी तो बार बार करने वाला प्रोसेस हुआ। The answer is yes. यहाँ पर जब आपने उनके हॉर्न्स को स्लाइटली रेडियो एक्टिव बना दिया ना, तो वो लगभग पांच साल के लिए इसी तरह से रहेंगे। उसके बाद पता क्या होता है, क्योंकि ये रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है ना, तो इस वजह से इनकी होती है हाफ लाइफ। तो पांच साल के बाद हमें यहाँ पे इनको रीप्लेनिश करेगा। बट अगर हम बात करें डी हॉर्निंग के कॉन्टेक्स्ट के अंदर, तो डी हॉर्निंग के हिसाब से तो ये बहुत आसान चीज है और उससे कहीं गुना ज्यादा कॉस्ट इफेक्टिव भी है। तो ना ही सिर्फ South African government but at the same time और बहुत सारे इंटरनेशनल पार्टनर्स, यूनिवर्सिटीज, ये सब भी साथ में आई है ताकि जो राइनोस की पोचिंग है हम यहाँ पे उसको रोक पाएं एंड उसके लिए स्लाइटली रेडियो एक्टिव हम यहाँ पे राइनो हॉर्न्स को बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अभी के लिए ये एक पायलट प्रोजेक्ट होगा, अभी सिर्फ 20 लाइव राइनोस को पार्टिसिपेट करवाया जा रहा है इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव के अंदर। तो आपको ध्यान क्या रखना है कि जब मैं बात करता हूँ ना राइजोटोप प्रोजेक्ट की, ये दो वर्ड से बन जाएगा राइनो एंड आइसोटोप, तो उसके हिसाब से आप इस राइजोटोप प्रोजेक्ट को याद रख सकते हो। दोस्तों अगला हमारा टॉपिक रहेगा India's largest leopard safari open at Bannerghatta. देखो जब हम बात करते हैं ना बैंगलोर की, तो बैंगलोर वाले जो लोग अगर कोई वीडियो देखता है तो बिल्कुल आप लोगों ने बनेरघट्टा नेशनल पार्क का नाम सुना ही होगा। तो बनेरघट्टा नेशनल पार्क आपका बैंगलोर में लोकेटेड है। इसको 1974 के अंदर नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था। एंड एक बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रीम जिसका नाम है स्वर्णमुखी स्ट्रीम, ये इसी पार्क के सेंटर में से जाती है एंड बहुत सारे एनिमल्स इसी के ऊपर डिपेंडेंट है। साथ ही साथ ये नेशनल पार्क आपको एनिकल रेंज में आपको देखने को मिल जाता है। 2004 में जो बनेरघट्टा बायोलॉजिकल पार्क है इसको इसी नेशनल पार्क में से कार्व आउट किया गया था एंड इसको जू अथॉरिटी ऑफ कर्नाटका के अंदर ले आया गया था। यहाँ पर आपको फेंस्ड फॉरेस्टेड एलिफेंट सेंचुरी देखने को मिल जाएगी। बाकी zoo, safari, butterfly park, rescue centre, ये चार इसकी मेजर डिविजन्स हैं। Plus at the same time जो चंपक कदमा हिल्स हैं उनकी वैली भी आपको इसी पार्क में देखने को मिल जाती है। इसके अलावा बहुत सारा फ्लोरा फौना आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे यूकलिप्टस भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। Plus at the same time fauna के अंदर आपके एंडेंजर्ड एशियन एलिफेंट हो गया, बहुत सारी बटरफ्लाईज, लेपर्ड, चीतल, ये सब आपको देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पर मैं बात क्या कर रहा था, यहाँ मैं बात कर रहा था भारत की सबसे बड़ी लेपर्ड सफारी के बारे में। इसका इनॉग्रेशन यहाँ पे बनेरघट्टा बायोलॉजिकल पार्क में यहाँ पे किया गया है।
टोटल यहाँ पे आप नोटिस कर पाओगे लगभग 20 हेक्टेयर का एरिया जो है वो यहाँ पे डिमार्केट और फेंस किया गया है फॉर द सफारी पर्पसेस। थोड़ा सा एक काम करते हैं, हम यहाँ पे लेपर्ड्स के बारे में थोड़ी और जानकारी रख लेते हैं। देखो आप लोग ना बिग कैट्स के बारे में जानते होंगे। अब जब मैं बात करता हूँ बिग कैट्स की तो उसमें आपका टाइगर आ गया, उसमें आपका लॉइन आ गया, आपका लेपर्ड आ गया, स्नो लेपर्ड आ गया, चीता आ गया, जैगुआर आ गया, पुमा आ गया, ये सब आपके बिग कैट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इन बिग कैट्स में जो सबसे स्मॉलेस्ट होते हैं ना वो आपके लेपर्ड आपको देखने को मिल जाएंगे। ये throughout the Indian subcontinent आपको देखने को मिल जाते हैं। एक नॉक्टर्नल एनिमल है, यानी कि रात के समय ज्यादा एक्टिव रहते हैं। Plus at the same time चीतल, हॉग डियर, वाइल्ड बोर, इस तरह की स्पीशीज के ऊपर ये फीड करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है कि इनको जाना जाता है कि they can adapt to a large number of environment, basically large range of environment यहाँ पे इनकी कैपेसिटी होती है उनके लिए अडेप्ट करने के लिए। Plus at the same time ये ट्रीज वगैरह भी क्लाइंब कर सकते हैं, काफी स्ट्रांग होते हैं एंड अपने विक्टिम को भी ड्रैग करके लेके जा सकते हैं। इनका कंजर्वेशन स्टेटस आपको आईयूसीएन में वल्नरेबल देखने को मिल जाएगा। बाकी साइट्स में भी अपेंडिक्स 1 एंड शेड्यूल 1 में आपका डब्ल्यूपीए में देखने को मिल जाते हैं। तो ये कुछ पॉइंटर्स है जो लेपर्ड के बारे में पता होने चाहिए। थोड़ा सा हम यहीं पे ना आपके जो आईबीसीए है that is international big cat alliance के बारे में पढ़ लेते हैं, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। दरअसल में प्रधानमंत्री जी के द्वारा, हमारे भारत के ही प्रधानमंत्री दो के द्वारा 2019 में आइडिया फ्लोट किया गया, फिर आईबीसीए को लॉन्च किया गया 2023 के अंदर। यहां पर ना आपकी जो बिग कैट्स हैं उनकी कंजर्वेशन की बात करी जा रही है, तो it is open to 97 range countries जहां पर आपके बिग कैट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। तो साथ में मिलकर कोशिश यही है कि हम ये बिग कैट्स हैं इनको यहाँ पे प्रोटेक्ट कर पाएं, इनकी जो इलीगल वाइल्ड लाइफ ट्रेड है इनको यहाँ पे रोका जा पाए। These are all the focus of IBCA. Next topic की तरफ आगे चलते हैं, that is revised currency swap agreement for SAARC country. पहले एक काम करते हैं, थोड़ा करेंसी स्वैप एग्रीमेंट के बारे में चल पढ़ लेते हैं। जब हम बात करते हैं ना करेंसी स्वैप एग्रीमेंट की, यहां पर होती है हमारी दो पार्टीज, ठीक है। अब ये दो पार्टीज पता क्या करती हैं, आपस में अमाउंट को एक्सचेंज कर लेती हैं। अब आप पूछेंगे सर कौन सी अमाउंट? देखो ऐसी अमाउंट जो दो अलग-अलग करेंसीज के अंदर होती है। मान लो एक डॉलर है और एक है रुपी, तो दोनों पार्टीज पता क्या करेंगी, डिफरेंट करेंसीज की इक्विवेलेंट अमाउंट को आपस में एक्सचेंज कर लेंगी। वो डॉलर इसको दे देगा, बदले में रुपी दे देगा, एंड वापस में एक पर्टिकुलर डेट के बाद ये वापस उसी पैसे को ट्रेड बैक कर लेंगे, यानी कि आज दिया तो फ्यूचर में यहाँ पे एक दूसरे से वापस वो ले लेंगे। ये एक तरह की क्या होती हैं, एक ऑफसेट लोन्स की तरह यहाँ पे काम करती हैं। अक्सर यहाँ पे एक दूसरे को इंटरेस्ट दिया जाता है on the amounts that are exchange. अब एक बात आपको ध्यान में रखनी है कि ऐसा कर क्यों रहे हैं, क्योंकि देखो कई बार ना पता क्या होता है, दोनों पार्टीज को फेस होता है क्या, एक्सचेंज रेट का रिस्क फेस हो सकता है कि अचानक से कुछ वेरिएशंस आ सकते हैं एक्सचेंज रेट के अंदर, या फिर कई बार सामने वाली पार्टी को पैसों की जरूरत होती है, वैसे मतलब जहाँ पे डॉलर्स वगैरह की या फॉरेन करेंसी की यहाँ पे जरूरत हो सकती है, या फिर कहीं ना कहीं उसको फाइनेंसिंग कॉस्ट की बोरो करने का जो उसका रेट होता है अगर उसको कम करना होता है उसके अंदर हेल्प कर सकती है, हेजिंग के अंदर मदद कर सकती है, एक तरह से प्रोटेक्शन हो गया। तो ये सारे बेनिफिट्स के लिए, या अपने कोई अगर इश्यूज है जैसे स्पेशली फॉरेन करेंसी उनके पास अगर बहुत ही कम है या खत्म होने वाली है, उस केस के अंदर भी इसको यूज किया जा सकता है। तो ये सारे करेंसी स्वैप्स के यहाँ पे हमें फायदे देखने को मिल जाते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात आपको और ध्यान में रखनी है कि करेंसी स्वैप्स ना ओटीसी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स हैं। अब आप पूछेंगे ये क्या होता है ओवर द काउंटर। देखो यहाँ पर ना ये ट्रेड नहीं होते किसी एक सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज के ऊपर, समझ रहे हो? ऐसा नहीं होता कि ये ट्रेड हो रहे हैं किसी एक्सचेंज के ऊपर, ये आप डायरेक्टली सामने वाले के साथ डील करते हो। आप नोटिस करोगे भारत ने इस तरह लगभग 23 कंट्रीज के साथ यहाँ पे कर रखा है, तो that is one thing you must remember. बाकी ज्यादातर जो ऑपरेशन होते हैं वो फॉरेन करेंसी स्वैप के बेसिस पे होते हैं, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ चलो ठीक है, बाकी मैंने इसकी इंपॉर्टेंस आपको बता ही दी कि हेजिंग में मदद हो जाती है, कुछ आपका फॉरेन एक्सचेंज को बोरो करना होता है एट लो इंटरेस्ट रेट, तो ये सब इसके फायदे देखने को मिल जाते हैं। अब बात आते हैं करंट कॉन्टेक्स्ट की। आरबीआई ने यहाँ पर सरकार के साथ मिलकर ये डिस्कस किया जा रहा है कि हम ना सार्क कंट्रीज के लिए जो करेंसी स्वैप एग्रीमेंट है उसका एक रिवाइज फ्रेमवर्क लेकर आए फॉर द पीरियड 2024 टू 2027, ठीक है। मीनिंग आपको मैंने बता ही दिया, 2012 के अंदर इस तरह से हमें करेंसी स्वैप एग्रीमेंट देखने को मिला था, जिसके माध्यम से किसी भी पर्टिकुलर कंट्री की कुछ बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस है, ठीक है, तो उसके लिए फंडिंग वगैरह यहाँ पे दी जा पाए। तो सारी कंट्रीज के लिए अवेलेबल है जितनी आपकी सार्क मेंबर कंट्रीज हैं। बस शर्त यह है कि उन्होंने बाईलैटरल एग्रीमेंट यहाँ पे साइन कर रखे होने चाहिए। बाकी इस तरह के डिफरेंट डिफरेंट विंडोज ओपन होती हैं, तो ये तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए क्या अमाउंट है, बट आपको करेंसी स्वैप एग्रीमेंट का अर्थ आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। बाकी देखो सार्क के बारे में आप जानते ही होंगे, South Asian Association for Regional Cooperation, यहाँ पर आपको टोटल 8 देश देखने को मिल जाएंगे, जिसमें आपका बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका और अफगानिस्तान। इसका 1985 के अंदर स्टेब्लिशमेंट हुआ था, जिसके हेडक्वार्टर्स आपको काठमांडू नेपाल के अंदर देखने को मिल जाते हैं। एंड ये क्या है, एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, एक रीजनल, रीजनल क्यों? क्योंकि साउथ एशियन कंट्रीज की यहाँ पे बात हो रही है, उनका एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिल जाता है। पर देखो सार्क अपने आप में काफी एक इनएक्टिव बॉडी है आज के समय, स्पेशली पाकिस्तान की वजह से कि पाकिस्तान टेररिज्म रोक नहीं रहा है ना, स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म हमें देखने को मिल रहा है। इसी वजह से इंडिया का आजकल जो फोकस ज्यादा है वो बिम्स्टेक और बाकी और के ऊपर थोड़ा सा ज्यादा हमें फोकस देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट दोस्तों हम बात कर लेते हैं मल्टी ओमिक्स के बारे में। देखो कई बार ना आप लोग जीनोमिक्स के बारे में पढ़ते हो, जीनोमिक्स का अर्थ होता है जब हम डीएनए की स्टडी वगैरह करते हैं। उसी तरह से अगर हम एमआरएनए वगैरह स्टडी करते हैं तो उसका नाम आ जाता है ट्रांसक्रिप्टोमिक्स। इसके अलावा प्रोटीन्स की स्टडी को हम बोलते हैं प्रोटियोमिक्स, ठीक है। उसी तरह से ग्लाइकोमिक्स एंड आपका मेटाबोलोमिक्स एंड आपका लिपिडोमिक्स। तो होता क्या है ना, डिफरेंट डिफरेंट चीजों की स्टडी है। जैसे मैं एग्जांपल आप सबको जीनोमिक्स और ट्रांसक्रिप्टोमिक्स, प्रोटोमिक्स हो गया, ठीक है, एपिजीनोमिक्स हो गया। ये दरअसल में बात करता है कि अगर किसी में कुछ हेरिटेबल चेंजेस आते हैं other than the DNA changes की वजह से, तो ऐसा कुछ होता है तो उसको एपिजीनोमिक्स बोल देते हैं। मेटाबोलोमिक्स हो जाता है आपके मेटाबोलाइट्स की यहाँ पे स्टडी वगैरह को करना, उनके बारे में आपकी चीजें जानना।
तो ये सब चीजें होती हैं अलग अलग। तो ये डिफरेंट डिफरेंट को क्या बोलते हैं, ओमिक्स ग्रुप्स। क्या बोलते हैं, ओमिक्स ग्रुप्स। मतलब जब मैंने आपके सामने वर्ड लगा दिया मल्टी, तो ये वर्ड शो करता है किसके लिए, मल्टीपल के लिए। तो यहाँ पर अगर ना हम इन सभी को या डिफरेंट डिफरेंट चीजों को एक तरह से कंबाइन करने की बात करते हैं, उसको हम बोल देते हैं मल्टी ओमिक्स। अब आप पूछेंगे सर इसका क्या फायदा? देखो इसका फायदा यही है, हमें किसी भी चीज का अगर हमें पैटर्न आइडेंटिफाई करना है, different different data set identify करने हैं, उनको अच्छे से स्टडी करना है, उनके रिगार्डिंग चीज़ों की एनालिसिस करनी है, चीज़ों को मॉनिटर करना है, अलग अलग डिजीजेस से ट्रीटमेंट फाइंड करने हैं, तो वो एक चीज़ को स्टडी करके नहीं हो सकता। हमें यहाँ पे इन चीज़ों को डिफरेंट ओमिक्स ग्रुप्स को कंबाइन करना होगा, तो उसकी जो पावर होगी, मतलब उसके जो हमें बेनिफिट्स होंगे, वो अपने आप में बहुत ज़्यादा हमें हेल्प करेंगे एक प्रॉपर कॉम्प्रिहेंसिव अंडरस्टैंडिंग लाने के अंदर। इसके अंदर अगर आपने ये मीनिंग समझ लिया ना, तो I think आपकी चीज़ें क्लियर है कि कैसे आप डिफरेंट डिफरेंट ओमिक्स ग्रुप्स को यहाँ पे स्टडी कर रहे हो एंड एक मल्टी ओमिक्स स्ट्रेटजी के साथ यहाँ पे सामने आ रहे हो, ताकि चीज़ों को आप समझ पाओ, उनके लिंक्स वगैरह आइडेंटिफाई कर पाओ एंड उस हिसाब से ट्रीटमेंट फाइंड कर पाओ, चीज़ों को मॉनिटर कर पाओ एंड उनको अच्छे से करेक्टराइज कर पाओ। This is the meaning of multi omics. Next बिल्कुल एक छोटा सा टॉपिक है इन्फॉर्म्ड कंसेंट के बारे में। कई बार यूपीएससी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है कि इन्फॉर्म्ड कंसेंट कहाँ न्यूज में आता है, तो मेडिकल ऑपरेशंस के साथ न्यूज में है। क्या अर्थ होता है इन्फॉर्म्ड कंसेंट का? देखो कई बार ना एक पेशेंट है, अब पेशेंट को जो भी बीमारी है तो उसको क्या प्रोसीजर होना चाहिए उसका, तो पेशेंट को पूरी जानकारी होनी चाहिए किस चीज़ के बारे में कि क्या उसकी कंडीशन है, क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं, प्रोसीजर्स करना होगा तो क्या-क्या स्टेप्स होंगे एंड अगर वो स्टेप्स लिए जाते हैं तो क्या-क्या पॉसिबल कॉम्प्लिकेशंस होंगे, ये सारे इन्फॉर्म्ड कंसेंट के अंदर हमारे देखने को मिल जाते हैं। इसके बेसिस के ऊपर जो पेशेंट होगा वो बहुत ही अच्छे से डिसीजन ले पाएगा, वेल इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले पाएगा एंड वो देख पाएगा कि क्या भाई उसको एक्चुअल में प्रोसीजर करना है या नहीं करना। This is termed as informed consent. I hope ये टॉपिक भी आपको क्लियर हो गया होगा। अब देखो इसी मतलब आज के जो अगर हम बात करें एमसीक्यू की, तो आपको दो क्वेश्चंस का मैं होमवर्क दे रहा हूँ। पहला क्वेश्चन आपको ये होमवर्क, अ, पूछ रहा हूँ कि ऐसे कौन सा ऑपरेशन था जो आर्मी के द्वारा अंडरटेक किया गया for the upliftment of local population in remote areas. तो इसका आप मुझे आंसर कमेंट्स में बता सकते हो। दूसरा आपका होमवर्क रहेगा डीलिमिटेशन कमीशन के बारे में कि अभी तक सरकार के द्वारा कितने डीलिमिटेशन कमीशन का गठन करा गया है। कल दोस्तों मैंने जो आपको होमवर्क दिया था ना, उसका एक बार डिस्कस करें। एक मैंने क्वेश्चन पूछा था यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के बारे में। अब देखो मैंने ना बहुत बच्चों से बात करी, काफी सारे बच्चे इसका आंसर सही करके आए, काफी सारे बच्चों ऐसे भी थे जो इसका आंसर सही नहीं करके आ पाए। मैं ये नहीं कह रहा कि उन लोगों ने पढ़ा नहीं था इसके बारे में, बिल्कुल पढ़ा था, पर ये वो क्वेश्चन रहा जो पढ़ने के बावजूद बच्चे गलत कराए। पता है क्यों? उन्होंने पूरा क्वेश्चन ही नहीं पढ़ा।
ये वाली जो चीज़ है ना जो आखिरी में इंक्लूडेड इन 2023, ये मिस ही कर गए। और ये मैं उन बच्चों की बात नहीं कर रहा कि मान लो किसी का पहला अटेम्प्ट था, नहीं, I have personally seen some good candidates. Even एक मेरे स्टूडेंट है जो इस बार उन्होंने रैंक भी लास्ट टाइम आया था, ठीक है, 300 समथिंग उनका रैंक है, उन्होंने भी ये गलत करा है क्वेश्चन। अब पता नहीं या तो जल्दबाजी थी या क्या था, समझ पा रहे हो? सबको पता था यार कि ये चारों की चारों जो है ना ये वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में है, पर ये वाली चीज पड़ी नहीं 2023 में। आंसर उनको इसका भी पता था कि हाँ भाई शांति निकेतन है और आपका होयसाला की बात हो रही है, बाकी दोनों तो पुराने हैं, पर ये वाली चीज मिस ही कर गए। तो do you understand this kind of things? देखो जो अगले साल 25 26 कभी भी एग्जाम दे रहे हैं ना, इन इन पर्टिकुलर क्वेश्चंस को लाने का मतलब मेरा ये नहीं है कि आपको मैं एडिशनल नॉलेज दूं। हाँ ठीक है, वो भी एक चीज हो रही है, पर उसके साथ साथ कहीं ना कहीं हम क्वेश्चंस कैसे अटेम्प्ट करना चाहिए, क्या गलतियां नहीं करनी चाहिए, आप अपने सीनियर्स के क्या गलतियों से क्या सीख सकते हो, वो समझना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पूरा क्वेश्चन पढ़ना स्टार्ट करो, ऐसे जल्दबाजी में मत रहो। एग्जाम में थोड़ा देखो, अभी तो शायद आप लोग पढ़ पा रहे होंगे इस क्वेश्चन को, एग्जाम में ना थोड़ी जो नर्व्स होती है थोड़ी और अलग तरह से वर्क करती हैं, वहां पर थोड़ी और घबराहट होती है। तो मैं I can understand कई बार ऐसी चीजें मिस हो जाती हैं, बट यही तो चीजें हमें सीखनी है ना, समझ रहे हो? तो इसका आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर मतलब बी होगा, only two is the correct answer, क्योंकि इन दोनों को ही 2023 में यहाँ पे एड ऑन किया गया था, बाकी तो पुरानी चीजें हैं रानी का वाव और, और जो महाबोधि टेम्पल की अगर हम बात करें। इसी तरह से अगर हम बात करूं यहाँ पे longest border between any two countries दुनिया में कहाँ पर हमें देखने को मिलता है। अब देखो मैंने काफी बच्चों से डिस्कस किया और जो ज्यादातर स्टूडेंट्स आंसर लगा के आए हैं ना, इसका आंसर वो या तो ए लगा के आए हैं और या फिर बच्चे सी लगा के आए हैं। अब मुझे ये समझ नहीं आया जिन बच्चों ने कहा कि सर हमने, हमें लगा वहां पे कि शायद सी हो सकता है। अरे इतना तो हम लोग पढ़ते हैं ना यार कि इंडिया का जो लार्जेस्ट बॉर्डर है वो किसके साथ है, वो बांग्लादेश के साथ है, चाइना के साथ थोड़ी है। तो आपको तो ये सी ऑप्शन वहीं एलिमिनेट कर देना चाहिए था कि, कि जब इंडिया बांग्लादेश का बॉर्डर ही इंडिया चाइना से बड़ा है तो कैसे इंडिया चाइना आंसर हो सकता है। तो जिन लोगों ने सी लगाया ना वो तो बिल्कुल ही गलत करा है। बहुत बच्चों ने पता नहीं मुझे बोला क्यों बोला कि सर हम बी और डी पे तो कंफ्यूज नहीं थे, हम ए और सी में कंफ्यूज थे। अरे भाई सी में कंफ्यूज होने की बात ही नहीं थी, है ना। इंडिया बांग्लादेश का बॉर्डर बड़ा है, वी आर इतनी बार तो पढ़ते हैं हम, ज्योग्राफी में पढ़ते हैं, इवन Current Affairs में भी कभी ना कभी मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया होगा। तो समझ पाए? तो इसका आंसर ऐसे ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा, कनाडा एंड यूएसए का बॉर्डर दुनिया भर में सबसे लंबा बॉर्डर होता है। मैं वैसे कहना तो नहीं चाहूंगा, देखो एक बार ना मैं केबीसी देख रहा था, आज से 2-3 साल पहले की बात है, उसमें एग्जैक्ट यही सेम क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये तो नहीं कह रहा मैं बिल्कुल कि केबीसी देखो, बट हाँ कई बार ऐसे क्वेश्चन मतलब आ जाते हैं, समझ गए हो। चलो ये बात चलो ठीक हुई। आज के होमवर्क की तरफ चलते हैं। ये आपका ट्रू एंड फॉल्स वाले होमवर्क रहेगा, इसका आंसर आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हो कि आपके हिसाब से इनमें से कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। कल जो मैंने होमवर्क दिया था उसका आंसर का डिस्कस करें। देखो नेटो की बात करें तो स्विट्जरलैंड नहीं, ये आपका स्वीडन आपका थर्टी सेकेंड मेंबर बना था, तो फर्स्ट is incorrect.
पेरिस क्लब में देखो 22 मेंबर्स हमें देखने को मिलते हैं, तो ये भी आपका इनकरेक्ट हो जाएगा। एक्सरसाइज होपेक्स की बात करें तो यहाँ पर ये इंडिया और इजिप्ट के बीच में है, तो तीसरा भी आपका गलत हो गया। आईसीसी की बात करें तो ये यूएन का ऑर्गन नहीं है। एंड लास्टली अगर मैं बात करता हूँ देखो वीट की, तो ये वाली स्टेटमेंट यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट देखने को मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel PW ONLYIAS official जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। Thank you very much for the discussion.